हेलो गाईज वेलकम बेक टो दे चैनल और वेलकम बेक टो इली ट्रेसलिंग ये वीडियो एक दम आखिर तक जरूर देखना और गाईज ऐसे ही AEW से लेट हरेक नियूज रूमर और अपडेट और AEW के हरेक शो का रिवीव पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करा मत भूलना पर अब जादा देर न लगाते हुए चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले शुरुवात ही करते हैं Mercedes Mone से क्योंकि जब से Mercedes Mone AEW के अंदर आई है तब से देखने में लग रहा है कि Mercedes Mone AEW के अंदर फुली डेडिकेट होकर काम कर रहे हैं क्योंकि आपको तो पताए होगा कि AEW Company जोइन करते ही Mercedes Mone ने कहा था कि AEW के अंदर Mercedes Mone अपना 100% देने वाली है और गाइस चाहिए देही चीज़ प्रूव करने के लिए हाल फलाल में Mercedes Mone अपने तरफ से AEW को प्रमोट करते हुए काविसारे TV शोज और काविसारे गेम्स के अंदर भी जाकर AEW की शोज को प्रमोट कर रहे है जैसे कुछ करते हुए Mercedes Mone के तस्वेरे हाल फलाल में AEW ने अपने सोचल मेटा हैंडल्स पर शेर की है और यहाँ पर देखने में लग रहा है कि Mercedes Mone भी AEW को प्रमोट करते हुए काफी खुश है और मानो देखने में लग रहा है कि वो भी चाहती है कि AEW कमपणी को भी सक्सेस मिले और इसके लिए Mercedes Mone पूरी तरीकी से अपने आपको जोग कर काम कर रहे है जिस पर आपका क्या कहेना है या आप मुझे का मैट करकर बताईए लेकिन गाई जब हाली में Mercedes Mone AEW के Dynamite Show पर आई थी तो Mercedes Mone का ये डेब्यू तो काफी जबदस डेब्यू रहा है पर हाली में एक फैन ने Mercedes Mone के डेब्यू का रियक्शन अपने Social Media Handles पर शेर किया है जहाँ पूर उस फैन की बेटी Mercedes Mone की काफी बड़ी फैन थी पूर से कुछ पता नहीं था कि क्या Mercedes Mone AEW के अंदर आने वाली है आ नहीं और जब उसने Mercedes Mone को AEW के अंदर देखा तो Mercedes Mone को AEW के अंदर देखकर वो तो काफी खुश हुई थी और काफी सर्प्राइज भी हुई थी और यहाँ पूर उस शोटी बच्ची का रियक्शन भी काफी प्राइज लिस था क्योंकि वो जन्यूनली काफी सर्प्राइज हुई थी और इस पर Mercedes Mone ने उस फैन को भी हाई करकर रिपलाई दिया है जिससे के आप समझ सकते हैं कि Mercedes Mone ने भी यह चीज नोटिस किये है जो फैन का एक अच्छा कासी रेक्शन था जो मुझे लगा कि आपके साथ शेयर कर देना चाहिए जिससे आपको भी पता चल जाएगा कि अगर आप wrestling को बिना किसी spoilers के enjoy करते है तो कितने surprising चीज होती है पर फिलाल के लिए हम आगे बढ़ते हैं और ज़रा बात करते हैं Matt Hardy की क्योंकि जैसे मैंने आपको हाल फिलाल में बेली और नियों में के बारे में थोड़े फार update शेयर किये है वेसी Matt Hardy को देखकर लग रहा है कि Matt Hardy भी अपने company से बाहर निकल कर और भी कही सारी जगों पर जा रहे है क्योंकि अगर आपने एक चीज नोटिस नहीं की तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि स्वीक का Monday Night Raw Matt Hardy की hometown से था जहाँ पर आपको commentary करते हुए माइकल कोल हारडी को मेंशन करते हुए दिखाय दिये होंगे लेकिन गाइज इसके साथ ही Matt Hardy के wife यानि के Reby Hardy ने अपने social media handles पर एक video शेर किया है जहाँ पर आप देख सकते हैं कि वो कह रही है कि माइकल कोल ने Hardys को मेंशन करते ही Reby Hardy और Matt Hardy इस वीक का Monday Night Raw का शो देखनी के लिए आये थे जो कहे करे क्रील हालफलाल में Matt Hardy की wife ने अपने social media handles पर शेर की है जो देखकर आप समझ सकते हैं कि Matt Hardy इस वीक Monday Night Raw पर थे और कुछ फैंस ने मैट Hardy को spot किया है जहाँ पर अकर Matt Hardy सिर्फ WWE का शो उनके hometown के अंदर है इसलिए देखनी के लिए गए हो तो गाईज इस इस इफ नॉर्मल बात होगी पर हाली में Matt Hardy को लेकर एक काफी surprising update भी सामने आई है और गाईज यहाँ पर बताया जा रहा है कि probably Matt Hardy की AEW के साथ deal काफी जल्दी खत्म होने वाली है और यहाँ पर Matt Hardy AEW कमपनी के साथ नए deal पर negotiations कर रहे है जो update हाल फलाल में Matt Hardy को लेकर सामने आ रही है और एसे में हमने देखा भी है कि Matt Hardy AEW के अंदर अपने booking से काफी नाराज दिखाए दे रहे थे और एसे में Matt Hardy WWE के शोज भी देखनी के लिए गए थे इसलिए हाल फलाल में wrestling world के अंदर Matt Hardy को लेकर काफी speculation चल रहे है कि Matt Hardy पहले ही AEW के अंदर उतने खुश नहीं दिखाए दे रहे है उनकी deal पे expired हो रहे है और हाल फलाल में वो WWE के शोज पर भी गए थे तो probably सब लोग कह रहे है कि मैं Matt Hardy AEW कमपनी छोड़ कर शायद दुबारा से WWE के अंदर आते होई दिखाए दे सकते है जो कि अगर होता है तो guys ये काफी बुरी बात होगी क्योंकि हमें अभी AEW के अंदर Hardy बाइस का वो iconic रन नहीं देखने हो मिला जो कि हम देखना चाहते है और मुझे लगता है कि Matt Hardy भी वही चीज़ देख रहे है कि उन्हें अपने भाई के साथ एक आखरी और एक काफी जबदस रन चाहिए और अगर Matt Hardy WWE कमपनी जोइन भी करते है तो मुझे नहीं लगता कि WWE Jeff Hardy को अभी अपने कमपनी के अंदर वापस लेगी क्योंकि Jeff Hardy जिन सरकम्टाइसिस पर WWE कमपनी छोड़ी है वो उतने अच्छे तो नहीं थे और Matt Hardy को अपने भाई के साथ आखरी रन चाहिए इसलिए मुझे लगता है कि मानू कि Matt Hardy की AEW डील काफी जल्दी एक्सपार होने वाली है लेकिन हमें Matt Hardy आगे भी AEW के साथ कंटिन्यू करते हुए दिखाए देंगे जिस पर आपका क्या केहना ही आपको जी कमेंड करकर बताईए क्या आपको क्या लगता है कि Matt Hardy AEW छोड़कर जाएंग या नहीं पर फिलाल के लिए हम आगे बढ़ते हैं और जरा बात करते हैं Jungle Boy Jack Perry की और जानते हैं कि Japan के अंदर जाकर हाली में Jack Perry ने क्या किया है तो गाईज आपको तो पताई होगा कि अपने रिटन के बाद Jungle Boy Jack Perry अब New Japan Pro Wrestling के अंदर रसल करे है जहाँ पर Jack Perry ने NJPW Cup Tournament के अंदर पार्टिसिपेट भी कया है और Jack Perry इस Tournament के पहले दो मैचिस तो काफी आसाने जीत गए थे और इसके साथ ही हमें surprisingly Jack Perry इसी Tournament के ब्रैकेट्स के अंदर सनाडा के साथ फेस्टो फेस आते हुँ दिखाए दिये जहाँ पर इस Tournament के अंदर नेक्स मैच जैक पैरी वरसे सनाडा होने वाला था जो मैच हमने पहले भी AEW के टेलिवीजन पर देखा है जब लास्ट टियर Forbidden Door पेपर यू पर ये दोनों ही सूपरस्टास एक दूसरे के आमने सामने आये थे और तब तो सनाडा ने जैक पैरी को हरा दिया था जो कहे कर जैक पैरी ने यहाँ पर सनाडा पर अटेक करना स्टार्ट कर दिया जैसे तो ये मैच शुरू हुआ और इसके बाद जैक पैरी और सनाडा इनके बीच में ये मैच एक काफी जबदस्त मैच चला लेकिन गईज इस मैच के आखिर में सर्प्राइजिंग इस सनाडा ने फिरिक पर जैक पैरी को हरा दिया है और जैक पैरी अभी इस NJPW कप टोर्डामेंट से बाहर हो चुके है जो देखा जाए तो जैक पैरी के लिए फिरिक बार एक काफी बड़ा लौस था पर यह मैच हारने के बाद यहाँ पर बैक्स्टे सेग्मेंट के अंदर बात करते हुए जैक पैरी ने कहा कि माना कि जैक पैरी सनाडा खिलाफ हार चुके है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि जैक पैरी अब NJPW के अंदर और कुछ नहीं करने वाले क्योंकि अब जैक पैरी के पास NJPW के अंदर करने के लिए काफी सारे चीज़े बागी है और जैक पैरी एसे एसी चीज़े करने वाले है जो देखकर फैंस शौक रहेंगे जो बाते जैक पैरी ने कही है तो देखना पड़ेगा कि आगे चलते हुए जैक पैरी नुजिपान प्रोईस लिंक के अंदर क्या गया करते है और हमें जैक पैरी कब तक वापस आते हुँ दिखाय देते है पर आप मुझे गमेंड करकर बताईए कि जैक पैरी की सरन पर आपका क्या कहना है पर फिलाल के लिए हम आगे बढ़ते हैं और जराब बात करते हैं एक काफी सिरियस अपडेट की और जानते हैं कि हाली में कौन से AEW सूपर स्टार ने WWE Board of Directors के मेंबर यानि के The Rock को गाली दे दी है तो गाइस आपको तो पताई होगा कि हाल फ्लाल में The Rock WWE के टेलिविजिन पर एक पर्मनेंट फिगर बन चुके है जहाँ पर वो कोडी खिला फ्रैवलरी देते हुए वीक बाइविक टेलिविजिन पर काफी कमाल कर रहे हैं और यहाँ पर The Rock ने कोडी के फैमिली के बारे में काफी बली बुरी बाते कही है जो चीज कोडी तो पहले से टॉलरेट नहीं कर रहे है लेकिन गाइस AEW के अंदर भी एक सूपर स्टार है जो कि यह चीज टॉलरेट नहीं कर रहा और गाइस वो कोई और नहीं बलके कोडी के ही बड़े भाई यानि के डस्टन रोडस है और अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि डस्टन रोडस AEW की साथ तो काम करते ही है पर इसके साथ ही Dustin Rhodes की खुद की एक wrestling academy भी है जिसे academy का राम Rhodes Wrestling Academy है और इस academy के अंदर weekly कहीं सारे matches होते है और इस academy के खुद की championships भी है और एसे ही Dustin Rhodes ने हाली में अपने social media handles पर एक वीडियो शेयर करते हुए कहा कि वो अपने academy के अंदर नए championships लाने वाले है जो के RWA Tag Team Championships और उनके academic is Tag Team Championships के लिए इस week उनके academy के अंदर एक match भी होने वाला था जो बाते कहते हुए Dustin Rhodes ने एक तरीके से यहाँ पर अपने academy को प्रमोट तू किया पर जाते जाते Dustin Rhodes ने The Rock को F The Rock कह दिया जो चीज मैंने कभी expect नहीं की थी कि Dustin Rhodes कहेंगे पर देखने में लग रहा है कि Dustin Rhodes भी The Rock के week by week ड्रामा से काफी तंग आ चुके है और इसलिए Dustin Rhodes ने अपने तरफ से The Rock को F.U. कह दिया लेकिन आप मुझे comment करकर बताईए किस पर आपका क्या कहना है पर guys अगर सच में Dustin Rhodes भी WWE के अंदर Cody की स्टोरी के अंदर होते तो ये देखने के लिए काफी मज़ा आता पर मुझे नहीं लग रहा कि इतनी जल्दी होगा पर फिलाल के लिए हम आगे बढ़ते हैं और ज़रा बात करते हैं हमारे सबसे बड़े अपडेट की और जानते हैं कि क्या हमें काफी जल्दी MJF AEW के अंदर वापस आते हुए दिखाये दिने वाले है या नहीं तो guys अगर आप MJF को follow करे हैं तो आपको तो पताई होगा कि जबसे MJF ने last year अपनी world heavyweight championship हारी है तब से हमें MJF AEW के अंदर नहीं देखने को मिले और reports तो ये भी कह रही है कि MJF क AEW के साथ contract officially खत्म हो चुका है और अब MJF AEW के साथ नहीं है लेकिन इसके साथ ही काफी सहरे लोग ये बीची speculate कर रहे है कि ये probably एक काफी बड़ी storeland है और यहाँ पर MJF officially AEW company के साथ है लेकिन अब तो को आपस नहीं आ रहे है पर guys हाली में MJF के AEW के अंदर रिटन को लेकर क काफी जादा speculations आने रगी है कि मैं probably MJF काफी जल्दी अपना रिटन करते हुए दिखाया दे सकते है और guys ये सब speculations इस बार इसलिए आ रहे है क्योंकि हाली में AEW ने अपना नया पेपरियू AEW dynasty अनौंस कर दिया है जो कि April 21st को होगा और Tony Khan ने इस पेपरियू के बारे में रूल करती है और Tony Khan का विजन है था कि AEW के अंदरे से कहीं साइ सूपरस्टास हो चुके है जो के AEW को रूल कर रहे है इसलिए Tony Khan ने इस नाम का पेपरियू अपने कंपनी के अंदर अनौंस किया है जो बात तो Tony Khan ने बताए थी पर guys fans ने एक चीज नोटिस की है कि जब MJF AEW fans से speculate कर रहे है कि हमें probably MJF इस dynasty pay-per-view पर अपना return करते होई दिखाए दे सकते है क्योंकि इसके पहले MJF ने indies के अंदर dynasty नाम के फैक्शन के अंदर भी काम किया है जो हाल फ्लार में सिर्फ speculations है कोई report नहीं लेकिन आप मुझे comment करकर बताईए किस पर आपका क्या कहना है कि क आपको लगता है कि मैं काफी जल्दी dynasty pay-per-view पर MJF अपना return करते होई दिखाए देंगे या नहीं लेकिन गाई सच में अगर इसा होता है तो फिर एक बार MJF की story देखने के लिए मजा आएगा और देखना पड़ेगा क्या आगे MJF क्या करते है पर एसे ही AEW से रलेट रहरे एक news, rumor और update और AEW के रिख show का review पाने के लिए हमारे चैनल को subscribe करना मत भूलना पर अबने मिलता हूं अब से अगली वीडियो के अंदर पर तब तक stay healthy, stay happy and keep watching Elite Wrestling me this time